इस क्वेश्चन में हमें ये दो दो लीनियर इक्वेशंस दी गई हैं in two variables x and y, और हमें इन्हें एलिमिनेशन मेथड और सब्सटीट्यूशन मेथड से अलग अलग सॉल्व करना है। देखो, आप चाहे एलिमिनेशन मेथड यूज़ करो चाहे सब्सटीट्यूशन मेथड सॉल्व करो, आंसर सेम ही आएगा। अब आंसर का मतलब क्या है कि x और y की वो वाली वैल्यू निकालो जो इस इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करे और इसको भी सेटिस्फाई करे। यानी कि अगर मैं x y को जो भी वैल्यू निकली होगी उसको यहाँ डालूँ तो फाइव मिलेगा, यहाँ डालूँ तो फोर मिलेगा। ठीक है, अब सबसे पहले पहला क्वेश्चन मैं करता हूँ यूजिंग सब्सटीट्यूशन मेथड। तो को बहुत आसान है, बड़ी बार हमने किया है कि ये जो मेरे पास दो इक्वेशंस हैं इनमें से कोई भी एक इक्वेशन ले लो और उसमें से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकालो। जैसे मैं ये पहली वाली इक्वेशन ले लेता हूँ और इसमें से मैं y को इधर रखता हूँ, बाकी सब उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा फाइव माइनस एक्स। ठीक है, अब चाहे मैं x इधर रख लेता और बाकी सबको उधर ले जाता, तो कुछ भी कर सकते हो आप। तो अब ये जो मेरे पास y की वैल्यू आई है, अब इस वैल्यू को मैं दूसरी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर दूंगा। ठीक है, पहली इक्वेशन से वैल्यू निकाली और दूसरी में सब्सटीट्यूट करती। अगर मैं इस इक्वेशन से निकालता तो फिर मैं इधर सब्सटीट्यूट करता। ओके, तो यहाँ मैं लिखूंगा substitute value of y in equation two. तो इक्वेशन टू मेरी क्या बन जाएगी, टू एक्स माइनस थ्री और y की जगह अब मुझे ये डालना है तो ये हो जाएगा into five minus x is equal to four. तो ये कितना हो जाएगा, टू एक्स माइनस फिफ्टीन और ये प्लस थ्री एक्स हो गया is equal to four, which implies x की टर्म्स को ऐड कर लो, ये हो जाएंगी five x is equal to fifteen उधर चला जाएगा तो ये फोर प्लस फिफ्टीन हो गया, तो this implies five x is equal to nineteen, which implies x is equal to कितना हो गया, नाइनटीन बाय फाइव। तो x की मैंने ये वैल्यू निकाल ली। अब x की इस वैल्यू को चाहे इक्वेशन वन में पुट कर दो, चाहे इक्वेशन टू में, और चाहे ये इसको अगर मैं इक्वेशन थ्री बोल दूँ, चाहे इसमें पुट कर दो, वहाँ से मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी, क्योंकि ये इक्वेशन भी तो मैंने यहीं से बनाई है। ठीक है, ये एक्चुअली इक्वेशन वन ही है। ठीक है, तो सबसे आसान यही होता है कि इसको आप इक्वेशन थ्री में पुट कर दो। So put value of x in equation three. तो इक्वेशन थ्री में पहले लिख देता हूँ y is equal to five minus x है, which implies y is equal to five minus x की वैल्यू हमने कितनी निकाली, नाइनटीन बाय फाइव, तो ये फाइव एल सी एम आ गया और यहाँ आ जाएगा twenty five minus nineteen which is equal to six by five is the answer. तो x की ये वैल्यू और y की ये वैल्यू अगर आप यहाँ डालोगे तो फाइव मिलेगा, यहाँ डालोगे तो फोर मिलेगा। अब आप इसको वेरीफाई कर लेना। तो ये तो हो गया सब्सटीट्यूशन मेथड। ठीक है, अब मैं क्विकली ये बताता हूँ कि इसमें से आप कैसे किस किस को सब्सटीट्यूट कर सकते हो, उसको सॉल्व आप खुद करके देखना। अब ये सेकंड क्वेश्चन है जैसे, तो इसमें मान लो मैं सेकंड इक्वेशन पिक कर लेता हूँ इसकी, two x minus two y is equal to two. ठीक है, तो इसमें से अगर मान लो मैं x की टर्म इधर रखूँ और y उधर ले जाऊँ तो ये इतना हो जाएगा, तो यहाँ से x मेरा कितना आ जाएगा, two plus two y divided by two, यानी कि two into one plus y divided by two, which implies two के साथ टू कट गया तो x कितना हो गया, वन प्लस वाई। अब x की ये वैल्यू वन प्लस वाई आप फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो तो वहाँ से आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। फिर y की वो जो वैल्यू आएगी उसको आप इसमें पुट कर दो, ये इक्वेशन थ्री बन जाएगी आपके पास, तो आपको x भी मिल जाएगा। इसकी सोल्यूशन मैं लास्ट में आपके सामने डिस्प्ले कर दूंगा, आप उसको देख लेना, लेकिन कोशिश करना कि आप इस सम को खुद करके देखो, ठीक है। सिमिलरली अब ये जो क्वेश्चंस हैं, अब अगर मैं थर्ड क्वेश्चन की बात करूँ सब्सटीट्यूशन मेथड के लिए, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है कि ये टर्म्स कुछ इधर पड़ी हैं कुछ उधर पड़ी हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बेसिकली है क्या, three x minus five y is equal to four. अगर आप कांस्टेंट टर्म को उधर रखना चाहते हो रख सकते हो। और दूसरी क्या है, nine x minus two y is equal to seven. चाहे आप कांस्टेंट टर्म्स को लेफ्ट साइड में रख लो चाहे राइट साइड में रख लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब फिर वही बात, इसमें से मैं थ्री एक्स को इधर रख लेता हूँ और ये हो जाएगा फोर प्लस फाइव वाई, तो x कितना आ जाएगा, four plus five y divided by three. तो ये जो मेरी x की वैल्यू आई है, इस x की वैल्यू को आप यहाँ यूज़ कर लो, ठीक है। अदरवाइज़ आप एक काम और भी कर सकते थे, ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। आपके पास ये क्या था, nine x is equal to two y plus seven, ठीक है। तो आप सीधा ही यहाँ से x निकाल लो, वो कितना हो जाएगा, two y plus seven divided by nine. तो ये जो मेरे पास x की वैल्यू आ गई, इसको मैं पहली वाली इक्वेशन में पुट करके y निकाल लूँगा, ठीक है। तो आप कुछ भी कर सकते हो। अब बचा लास्ट क्वेश्चन, तो लास्ट क्वेश्चन में ये दो मेरे पास इक्वेशंस हैं, तो बड़ा सिंपल सा है। सेकंड इक्वेशन पिक करो, x minus y by three is equal to three, तो यहाँ से x कितना आ जाएगा, three plus y by three. तो x की ये जो वैल्यू आई है, इस वैल्यू को फर्स्ट इक्वेशन में पुट करो और वहाँ से आप y निकाल लो, और फिर इसमें पुट करके वहाँ से आप x निकाल लो, ठीक है। तो ये तो हो गया सब्सटीट्यूशन मेथड। अब बात करते हैं एलिमिनेशन मेथड की। तो अब एलिमिनेशन मेथड के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं ये चौथा क्वेश्चन पिक करता हूँ, ठीक है। इसको बोल दो इक्वेशन नंबर वन और ये इक्वेशन नंबर टू। देखो एलिमिनेशन मेथड में हमें क्या करना होता है कि इन दोनों इक्वेशंस को हमने ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है ताकि कोई एक वेरिएबल एलिमिनेट हो जाए, यानी कि ख़त्म हो जाए। उसके लिए हमें क्या करना होता है कि अब अगर तो सीधा ही ऐड करने से या सब्ट्रैक्ट करने से कुछ हट जाता है तो वो सीधा ऐड या सब्ट्रैक्ट कर दो। अगर ऐसा नहीं होता तो आपको किसी एक वेरिएबल का कॉफिशिएंट सेम करना होता है, और उसका बड़ा सिंपल सा तरीका होता है। देखो यहाँ पे मुझे पता है कि x का कॉफिशिएंट क्या है, वन बाई टू, ठीक है। ये actually one by two into x है, यहाँ पे क्या है, ओनली x। अगर इस इक्वेशन को मैं दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर दूँ Multiply equation one with two. तो टू से अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करूं तो ये हो जाएगा two into x by two plus two into two y by three is equal to minus one into two. ठीक है, दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, सारी टर्म्स टू से मल्टीप्लाई हो गई, ये कट गया यहाँ पे, तो आया मेरे पास कितना, x plus four y divided by three is equal to minus two. तो इसको मैं इक्वेशन थ्री बोल देता हूँ, तो इक्वेशन वन कन्वर्ट होकर ये बन गई अब। ठीक है, अब सेकेंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे x, यहाँ पे भी x, तो अगर इस इक्वेशन को मैं इससे माइनस करूँ या इस इक्वेशन को इससे माइनस करूँ तो x जो है वो कट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, subtract equation three from equation two. तो सिंपल सी बात है, इक्वेशन टू की लेफ्ट हैंड साइड क्या है, x minus y by three, इसमें से आप माइनस कर दो इसकी लेफ्ट साइड, और इसकी लेफ्ट साइड क्या है, x plus four y by three is equal to, इसकी राइट साइड थ्री और इसकी राइट साइड माइनस टू, तो माइनस करोगे तो ये प्लस टू हो जाएगा। अब ब्रैकेट खोलोगे तो ये हो जाएगा x minus y by three minus x minus four y by three is equal to five. तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो x कट गया, यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो, यहाँ से y की वैल्यू आप निकाल सकते हो। उस y की वैल्यू को फिर आप चाहे इस इक्वेशन में पुट करो चाहे इसमें पुट करो, वहाँ से आपको x भी मिल जाएगा। अगर मैं ये वाली इक्वेशन लूँ three x plus four y is equal to ten और two x minus two y is equal to two. अब देखो इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तो ये है कि मुझे पता है कि अगर इस इक्वेशन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हो जाएगा four x minus four y is equal to four. ठीक है, तो अब अगर आप देखोगे तो यहाँ फोर वाई आ गया और इस इक्वेशन को जब मैंने चेंज किया था टू से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे माइनस फोर वाई आ गया। तो इसको और इसको अगर मैं ऐड कर लूँ तो वाई वाली टर्म कट जाएगी। ठीक है, तो इसको मैं ऐसे सॉल्व कर सकता हूँ। दूसरा तरीका क्या है, फिर से मैं यही वाली दोनों इक्वेशंस ले लेता हूँ। अब अगर मुझे x के कोफिशिएंट सेम करने हो तो उसके लिए क्या है कि इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो और इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि इस इक्वेशन को मैंने इससे मल्टीप्लाई कर दिया और इस इक्वेशन को मैंने इससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये पहली इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये हो जाएगी six x plus eight y is equal to twenty और ये हो जाएगी six x minus six y is equal to six. तो इसको अगर आप देखोगे तो यहाँ सिक्स एक्स आ गया, यहाँ पे भी सिक्स एक्स आ गया। तो अब इन दोनों को अगर आपस में सब्ट्रैक्ट कर दूंगा मैं तो x की टर्म खत्म हो जाएगी, तो वहाँ से सिर्फ और सिर्फ मुझे y मिल जाएगा। फिर उस y को मैं इन दोनों इक्वेशंस में से कहीं पे भी डाल के x भी निकाल सकता हूँ। ठीक है, अब इनके सोल्यूशंस मैं यहाँ पे डिस्प्ले कर देता हूँ, आप उनको रेफर कर लेना, बड़े सिंपल से हैं, लेकिन रिकमेंड मैं यही करता हूँ कि इन सम्स को आप खुद सॉल्व करना।